गुड मॉर्निंग बच्चों। बच्चों, आज हम इंग्लिश ग्रामर में दिस और दैट के बारे में सीखेंगे। तो शुरू करते हैं बच्चों। T H I S this. This का मीनिंग होता है बच्चों यह। देखिए इधर T H I S this. This का मतलब यह। नज़दीक की चीज़ों के लिए हम दिस का यूज़ करते हैं। हमें जब कभी बताना होता है कोई चीज़ हमारे पास है तो उस सेंटेंस को बताने के लिए वहाँ पर हम दिस लगाते हैं। और T H A T that, that means होता है बच्चों वह। जब हमें किसी दूर की चीज़ के बारे में कुछ बताना होता है उस सेंटेंस में हम दैट का यूज़ करते हैं। देखिए इधर T H A T that, दूर की चीज़ों को बताने के लिए दैट का यूज़ करते हैं। अब मैं आपको एक worksheet से दिखाती हूँ, एग्जाम्पल देके समझाती हूँ। ये देखिए बच्चों, यहाँ पर ब्लैंक है, इज ए गर्ल। हमें यहाँ पर दिस और दैट का यूज़ करना है, तो मैं आपको समझाऊंगी। देखिए ब्लैंक इज अ गर्ल। अब देखिए गर्ल हमारे नज़दीक है, जब हम इसके बारे में बात कर रहे हैं ये हमारे पास है, नज़दीक है, तो इसलिए हम यहाँ पर क्या लगाएंगे बच्चों? अब आप बताइए, दिस, दैट या दिस। तो क्योंकि ये हमारे नज़दीक है यहाँ पर, इसलिए हमने यहाँ पर यूज़ किया बच्चों this. This is a girl. ठीक है, अब देखिए हम नीचे आ जाते हैं, डैश इज अ गर्ल। अब देखिए ये दूर है, इसलिए हमें यहाँ पर क्या लगाना है बच्चों बताइए, दिस या दैट। क्योंकि हमने सीखा है जो चीज़ें हमसे दूर हैं उनके लिए हमें दैट यूज़ करना है। दैट इज अ गर्ल, ये देखिए वह एक लड़की है। अब ये देखिए बच्चों अगला example, is a butterfly. This is a butterfly, यह एक तितली है। ये देखो हमारे नज़दीक है, तो हमने यहाँ पर क्या यूज किया बच्चों, दिस। ठीक है, अब देखिए Dash is a butterfly. अब ये हमसे थोड़ा दूर चली गई, तो अब हम यहाँ पर क्या यूज करेंगे बच्चों बताओ? दिस या फिर दैट. हम्म, सही सोच रहे हो आप, क्योंकि ये हमसे दूर है इसीलिए दैट इज अ बटरफ्लाई, वह एक तितली है। अब आपके लिए है बच्चों एक worksheet. इसकी फ़ोटो मैं आपको इसी वीडियो के लास्ट में एक फ़ोटो भेजूंगी आपको इसकी, और आपको उसका स्क्रीनशॉट लेना है, ठीक है। आप जब स्क्रीनशॉट लेंगे आपके पास ये worksheet आ जाएगी और फिर आपको ये अपनी नोटबुक में कॉपी करना है। और यहाँ ये जो, अ, ब्लैंक्स यहाँ पर मैंने लिखे हैं इसमें आपको दिस या दैट का यूज़ करना है, ठीक है। याद रखिएगा बच्चों, इस सेंटेंस में दिस आएगा या दैट, ये पता लगाने के लिए आपको चीज़ देखनी है, आपके पास है तो दिस, और अगर आपसे दूर है तो दैट. ठीक। तो प्यारे बच्चों, मुझे उम्मीद है कि आपको दिस और दैट की ये worksheet और ये चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। अब आप इन्हें अपनी नोटबुक में कीजिएगा और अपने क्लास टीचर को भेजिएगा, ठीक है बच्चों। अब जल्द ही मिलते हैं अगले वीडियो।